तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 8 सितंबर 2024 रविवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व चंद्रबल के प्रभाव से आज 12 में से 7 राशि वालों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। इन 7 राशि वालों में आज है मेष, वृषभ, मिथुन, सिंह, तुला, धनु और मकर राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियाँ हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है, रविवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत स्वाति नक्षत्र से होगी और तुला राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल छः बज के दो मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के छः बज के तैंतीस मिनट पर होगा। आज राहु काल शाम के पाँच बजे से आरंभ होकर के शाम के छः बज के पैंतीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा पश्चिम दिशा में, तो आज के दिन आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पश्चिम दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के तिरपन मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के तिरयालीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको सफलता पाने के लिए क्या खास उपाय करना चाहिए। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वाले जातकों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। यदि आज आपकी किसी प्रकार की कोई चिंता है तो अपने मित्रों के साथ उस चिंता को प्रकट करें, इससे आपको सफलता मिलेगी। विचारों में बढ़ रही नकारात्मकता के कारण काम में मन कम लगेगा। किसी भी समस्या का समाधान तुरंत प्राप्त नहीं होने वाला है। वर्तमान बातों पर ध्यान देने की आप कोशिश करें। जितना अधिक आप काम पर फोकस रखेंगे उतनी आसानी से बातों को आप सुलझा पाएंगे और व्यापार व्यवसाय में भी आपको अच्छी सफलता मिलेगी। आज आपका भाग्यशाली अंक 4 है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से अर्घ्य चढ़ावें, दिन आपका शुभ रहेगा।
अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। अपने अवसरों का सही प्रकार से उपयोग करें। बढ़ रही बेचैनी के कारण गलत बातों पर ध्यान आपका जा सकता है। जब तक आप इच्छा शक्ति को मजबूत बनाकर परिस्थिति का सामना नहीं करेंगे, तब तक सफलता आपको नहीं प्राप्त होगी। किसी भी व्यक्ति पर निर्भर आप नहीं बने, इस बात का विशेष ध्यान रखें। अपना काम स्वयं करेंगे तो अच्छी सफलता प्राप्त कर लेंगे। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान की पूजा करें, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। वर्तमान काम को नज़रअंदाज आप नहीं करें, साथ ही दूरदृष्टि रख करके निर्णय लेने की आपको आवश्यकता है। परिवार का साथ महत्वपूर्ण आपके लिए होगा, लेकिन आत्मनिर्भर बनने के लिए प्रयत्न करते रहें। बढ़ रही दुविधाओं के कारण तकलीफ आपको हो सकती है। किसी भी समस्या का समाधान प्रयत्नों से ही आपको मिलेगा, इसलिए आलस्य और उदासीनता से दूरी बनाए रखें, बेहतर होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका ऑरेंज रंग है। आज आपका भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजा करें। ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। सकारात्मक और नकारात्मक दोनों बातों पर ध्यान देते हुए जरूरी निर्णय लेने में आप सफल रहेंगे। अनेक कामों की गति धीमी हो सकती है जो आपके लिए चिंता के कारण बन सकते हैं। आपको परिस्थिति से हार न मानते हुए प्रयत्न करना चाहिए। वर्तमान की स्थिति भले ही आपकी मर्जी के अनुसार नहीं हो, लेकिन आप अपनी काबिलियत के जरिए अनेक बातों को अपने पक्ष में कर लेंगे, इससे आप सफल भी रहेंगे। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ तिरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को अर्घ्य चढ़ावें। ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। व्यक्तिगत जीवन में आ रहे उतार चढ़ाव की वजह से आपको दुविधा बढ़ेगी। किसी एक काम का चुनाव करके उसे पूरा करने की कोशिश करें, सफल रहेंगे। हर प्रकार के प्रलोभन से दूरी बनाए रखें। तय उद्देश्य को हासिल करने पर ध्यान देते रहें। मेहनत के अनुसार तुरंत फल आपको मिल सकेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। आज आपको भाग्य का साथ सत्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य नारायण भगवान की पूजा करें। ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। अपने काम को पूरा करने के लिए संयम रखना बेहतर होगा।
दस्तावेजों से जुड़ी बातों के कारण काम की गति धीमी रहेगी, लेकिन काम पूरा वक्त पर हो सकेगा। आपकी चिंताएं जल्द ही दूर होने वाली है और अपेक्षा के अनुसार बड़े बदलाव आएंगे, इनसे आपको फायदा भी होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को तांबे के पात्र में गंगा जल और अक्षत डाल करके, गंध डाल करके तीन बार अर्घ्य चढ़ावें। ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मौज मस्ती के साथ काम पर ध्यान देना बेहतर होगा। खर्च अचानक आपके बढ़ सकते हैं, जिन पर नियंत्रण करना कठिन रहेगा। जीवन शैली में बदलाव करने के लिए अपनी नकारात्मक बातों से दूरी बनाए रखें। आपके लिए डिसिप्लिन आवश्यक है, यह बात आपको समझना चाहिए। इस कारण काम और जिम्मेदारियां आपकी बढ़ती नजर आएगी। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। आज आपको भाग्य का साथ सत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान की पूजा करें, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। दूसरों की नकारात्मकता का असर आपके स्वभाव पर न हो, इस बात का ध्यान रखें। करीबी लोगों को मदद करना पड़ेगी, अपनी क्षमता के अनुसार ही मदद करें। और पैसों से संबंधित लेन देन के कारण नुकसान होने की संभावना है। जब तक किसी भी बात में विचार स्पष्ट नहीं होते तब तक कोई जरूरी निर्णय आज नहीं लें, वरना आपका नुकसान हो सकता है। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। आज आपको भाग्य का साथ छिहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य नारायण भगवान को तीन बार तांबे के पात्र से अर्घ्य देवें। ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। व्यर्थ की बातों से ध्यान हटाकर केवल अपने उद्देश्य पर फोकस करना बेहतर होगा। काम में जटिलता बढ़ती नजर आएगी। जब तक लोगों के विचार और इरादे समझ नहीं आते तब तक किसी भी प्रकार की मदद करने से आपको बचना चाहिए। व्यक्तिगत दायरा अपना बनाए रखें, इससे आपको फायदा होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। आज आपको भाग्य का साथ बहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान सूर्य देवता को अर्घ्य चढ़ावें। ओम भास्कराय नमः इस मंत्र का यथाशक्ति जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है। आध्यात्मिक बातों पर ध्यान देने से निराशा आपकी दूर होगी। आप काम से अधिक व्यर्थ की बातों पर वक्त बर्बाद कर सकते हैं, इसलिए सतर्कता रखना होगी। किसी नई बात को सीखते समय वक्त का सही उपयोग करना होगा। जरूरी काम पूरा हो इस बात का आपको आज विशेष ध्यान देना होगा, इससे आप सफल रहेंगे।
आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को तांबे के पात्र से जल चढ़ावें। ओम दिवाकराय नमः इस मंत्र का अधिक से अधिक संख्या में जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है, जो अवसर प्राप्त हुए हैं उनके लिए आप सकारात्मक बने रहें, अपेक्षित लक्ष्यों को हासिल कर पाएंगे। स्वभाव में बढ़ रही नकारात्मकता और चिड़चिड़ापन दूर रखें। निराशा से कार्यक्षमता आपकी कम हो सकती है। आज जो बातें आसान लगती है केवल उन पर ध्यान दें और आगे बढ़ते रहें, इससे आप सफल रहेंगे। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात सूर्य भगवान को तांबे के पात्र में गंगा जल चंदन मिला करके अर्घ्य चढ़ावें। ओम दिवाकराय नमः इस मंत्र का जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। किसी से कोई अपेक्षा न रखते हुए केवल अपने प्रयत्नों पर विश्वास करें। सतर्कता को बनाए रखें। लोग आपका विरोध आज कर सकते हैं। अपने अनुभवों से कठिनाइयों को दूर कर पाएंगे। जीवन में सुधार आपके होगा और सफलता भी आपको मिलने वाली है। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान सूर्य देवता की पूजा करें। तांबे के पात्र में अक्षत कुमकुम हल्दी डाल करके तीन बार अर्घ्य चढ़ावें। ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का यथाशक्ति जाप करें, दिन आपका शुभ रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।